हम बात कर रहे हैं ट्राइडेंट लिमिटेड की। अगर आज के दिन की बात करें तो फ़्लाइट ही ट्रेड करता हुआ हमको नज़र आया है आज के दिन में। और हम देख सकते हैं कि स्टॉक ने रिजेक्शन लिया है दोबारा सैंतीस रुपये पचास पैसे की लेवल से, लेकिन यहाँ हमको बड़ा सेलिंग प्रेशर देखने के लिए नहीं मिला। स्टॉक में गिरावट आई थी और उसके बाद मास्टर market में तेज़ी देखने के लिए मिली थी, लेकिन ट्राइडेंट में हमको जंप देखने के लिए नहीं मिला है। इस वक्त अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन पे ही स्टॉक ट्रेड हो रहा है सैंतीस रुपये के सपोर्ट पर। तभी यहाँ से हो सकता है कि एक दो वीक में हमको बड़ा जंप देखने के लिए मिल सकता है, 10 से 15 परसेंट का अपसाइड देखने के लिए मिल सकता है। अगर 37 के लेवल को ब्रेक डाउन करता है तो फिर वैसे अब केस में हमको 3650 का लेवल ये जो इसका रिसेंट है ये सेकंड सपोर्ट का काम करेगा। और अगर इससे बड़ी गिरावट आती भी है तो फिर 3450 तक की हमको गिरावट देखने के लिए मिल, मिल सकती है।
अगर आप DEMAT ACCOUNT ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।
लगता नहीं है कि इतनी बड़ी गिरावट आएगी, क्योंकि हम देख सकते हैं कि कुछ दिनों से स्टॉक इसी रेंज में कंसोलिडेट हो रहा है, हमको ना सेलिंग प्रेशर देखने के लिए नहीं मिल रहा है। अभी स्टॉक अगर 3750 के लेवल को ब्रेकआउट कर गया तो इसी कंडीशन में हमको इमीडिएट टारगेट 40 का देखने के लिए मिलेगा। और अगर 40 को ब्रेकआउट कर दिया तो सेकंड टारगेट 44 तक के देखने के लिए मिल सकते हैं, जहाँ से इससे पहले रिजेक्शन लिया था। लेकिन अगर लॉन्ग टर्म के लिए आप इंटरव्यू तो यहाँ आपको 60 तक के भी टारगेट 6 से 8 महीने में देखने के लिए मिल सकते हैं। तो यहाँ पोजीशन बनाई हुई है तो होल्ड करके चला जा सकता है।